सब्सक्राइब कीजिए टेक्नो विक्रांट चैनल को और बेल आइकन बजाईए आल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए हलो दोस्तो टेक्नो विक्रांट में आप सभी को स्वागत हैं फैनली रियल्मी वालों ने अपने रियल्मी नार्जो 50 प्रो 5G के अंदर रियल्मी UI 4.0 based on Android 13 का न्यूँ सॉप्टेर अपडेट रोलिंग आउट करना स्टाट कर दिया है और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के उपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन-कौन से न्यू फीचर से देखने को मिलता है इसके अलावा इसका बेटरी परफॉर्मेंस की स्टेप से देखने को मिलता है साथ ही इसका अंतुतु स्कोर कितना देखने को मिलता है तो यहाँ पर मैं complete detail बताने वाला हूँ दोस्तो तो इसके लिए वीडियो को last तक जरूर देखेगा तो चलिए start करते हैं अब यहाँ पर bugs और features अगर आखे बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप device detail चेक आउट कर सकते हैं यहाँ पर उपर के side में आपको realme UI के साथ official version देखने को मिलता है और realme narjo 50 pro का model number RMX3395 देखने को मिलता है बात की जाए इस update के basic information की तो यहाँ पर आपको c.13 का new update देखने को मिलता है और इस update का जो size है 1.16 GB का है और यह आपको realme UI 4.0 के update के साथ official version देखने को मिल जाता है बात की जाए इस update के बाद इसके android security page की तो यहाँ पर आपको android 13 के update के साथ 5. July 2023 का current month का latest enhanced android system security देखने को मिलता है इस update के साथ इसके लाओ बात की जागले change की तो system के अंदर यहाँ पर system में जो भी छोटे मोटे non issue थे bugs वगरे देखने को मिलता था उसको यहाँ पर fix करके पूरे की पूरे system performance और उसके overall system stability को optimize and improve किया है जिससे की और भी better experience देखने को मिलता है इस update के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर जो dynamic computing engine है उसके performance और उसके stability को optimize and improve किया है जिससे की जो apps experience, battery life, speed और stability अगरा जो है काफी अच्छा देखने को मिलता है साथ दोस्तों कोई को user को कुछ-कुछ time पर lagging issue देखने को मिलता था तो उसको भी यहाँ पर fix करके better कर दिया है जिससे की अब आपको better performance देखने को मिलता है इसके लाओ बात की जागले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तों setting के अंदर, password and security के अंदर system security को क्लिक करते है तो यहाँ पर आपको Google Play system update देखने को मिलता है और इस update को करने के बाद अगर आप Google Play system को update करते है तो आपको 1st June 2023 का latest Google Play system update देखने को मिलता है पहले दोस्तों 1st मही के देखने को मिलता था लेकिन इस update के बाद आपको 1st June 2023 का latest Google Play system update देखने को मिल जाता है इसके लाओ बात की जागले change की तो communication के अंदर, यहाँ पर दोस्तों जो mobile network connection और communication है उसको यहाँ पर और भी improve किया है, उसके जो stability है, उसको यहाँ पर improve करके stable कर दिया है जिससे की जो mobile network के up-down हो रहा था, वो यहाँ पर stable देखने को मिलता है आपको इस update के बाद mobile network के को जो problem है, वो यहाँ पर solve देखने को मिल जाता है इसके अलावा बात की जिए अगले चेंज की तो वह आपको मिलता है दोस्तो सेटिंग के अंदर additional सेटिंग के अंदर nichekside system service में यहाँ पर दोस्तों आपको enhanced intelligent service देखने को मिलता है ये problem दोस्तों आपको काफी ज्यादा देखने को मिलता है ये problem दोस्तो अभी government तक को चला गया है क्या होता था दोस्तो कि ये जो features है ये automatic default में on रहता था ये आपको बहतर service देने के लिए आपके call, message, location I mean पूरे की पूरे जो activity है आपका उसको ये read करता था तो उसको यहाँ पर fix करके better कर दिया है अब दोस्तो इस update के बाद आपको ये वाला features जो है by default आफ देखने को मिलेगा साथ ही दोस्तो जो description है आप देख सकते हैं उसको यहाँ पर change कर दिया है यहाँ पर आप आपको call, message, location वागेरा का कोई भी information यहाँ पर show नहीं हो रहा है तो इस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है जिससे कि अब आपको by default ये आप देखने को मिलेगा आपको अगर enable करना है आप यहाँ पर आकर enable कर सकते हैं इसके लाओ बात की जागले change की तो apps के अंदर यहाँ पर दोस्तो जो weather apps है वो आपको weather का information properly show नहीं करता था कभी कभी जो है unavailable करके message show कर देता था तो उस problem को इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे कि अब आपको weather का information properly देखने को मिल जाता है इसके लाओ बात की जागले bug fixes की तो वो आपको मिलता है दोस्तो ringtone के अंदर यहाँ पर दोस्तो अगर आप setting में जाकर sound and vibration में जाकर ringtone set करते हैं तो आपको properly ringtone set करने को मिलता है लेकिन दोस्तो अगर आप किसी specific contact में ringtone set करना चाहते हैं जैसे अलग-अलग contact के लिए अलग-अलग ringtone set करना चाहते थे तो वो properly set नहीं हो पाता था तो उस problem को इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे कि अब आप किसी भी specific number में ringtone set करना चाहते हैं तो आप properly set कर सकते हैं अलग-अलग contact के लिए अलग-अलग ringtone set कर सकते हैं इसके अलब बात की जैगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तो डिस्पले के अंदर अगर दोस्तो आप video playback करते हैं या फिर eye protection mode on करके रखते हैं तो आपका जो display है वो black हो जाता था I mean display on रहता था फिर भी black screen देखने को मिलता था तो उस problem को इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे कि अब आपको better performance देखने को मिलता है इसके लाओ बात कीज़ अगले change की तो अगर दोस्तो आप recorder apps से recording वगरा करते हैं तो उस time पर आपको sound quality खराब देखने को मिलता था proper way में sound quality सुनने को नहीं मिलता था तो उस problem को इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे कि अब आप recording वगरा करते हैं तो आपको better और perfect sound quality देखने को मिलता है इसके लाओ बात कीज़ अगले change की तो power consumption के अंदर यहाँ पर दोस्तो power consumption जो है कुछ-कुछ situation में काफी ज़्यादा यूज होता था साथ ही third party apps वगरा जो है camera यूज करने एक time पर काफी ज़्यादा power consume होता था तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है जिससे की जो battery life है battery backup है वो आपको better देखने को मिलता है इसके लाओ बात कीज़ अगले change की तो camera के अंदर यहाँ पर दोस्तो camera effect में problem होता था साथ ही कुछ-कुछ situation में performance जो है problem करता था जिसकी वज़े से photo अगर लेने में camera यूज करने में problem face होता था तो उस problem को इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे की अब आप photo अगर लेते हैं तो आपको better effect के साथ photo और performance देखने को मिलता है एंडगे इस बात की जा इस update के बाद इसके अंतुतु score की तो यहाँ पर दोस्तो मैंने इस update को करने के बाद इसका अंतुतु score practically test किया था जहाँ पर इसका score देखेंगे तो आपको 5,6,000 के आसपास देखने को मिलता है साथ ही इसका CPU, GPU, Memory, UX का score भी आप देख सकते हैं आपको कुछ इस type से देखने को मिलता है इस बात की जाए इस update के बाद इसके battery performance की तो यहाँ पर दोस्तो जो battery backup है, battery performance है वो आपको पहले से better देखने को मिलता है पहले दोस्तो आपका third party apps वगरा ज्यादा battery consume करते थे camera यूज करने पर ज्यादा battery consume करते थे तो उसको यहाँ पर fix करके better कर दिया है जिससे की अब आपको better battery life, battery backup देखने को मिलता है साथ दोस्तो इसका जो charging speed है वो भी आपको सही देखने को मिल जाता है लेकिन दोस्तो अगर आप charging करते हैं तो आपको थोड़ा hitting issue देखने को मिल जाता है एंड गे इस बात की जाए इस update के बाद इसके game performance की तो यहाँ पर दोस्तो इसका जो game performance है वो पहले से थोड़ा better देखने को मिलता है पहले दोस्तो काफी जादा lagging issue, jitter issue और frame drop issue देखने को मिलता था उसको यहाँ पर fix करके better कर दिया है लेकिन दोस्तो अभी भी आपको बीज वीच में lagging issue देखने को मिलता है जो की पहले से थोड़ा कम हो गया है साथ दोस्तो अगर आप जादा game खेलते हैं तो आपको थोड़ा hitting issue और थोड़ा fast battery draining का problem face करना पड़ सकता है तो यह रहा इस update का full review दोस्तो यह update आपको मिला है की नहीं मिला है मुझे comment करके जरूर बताइएगा तो इतना ही था दोस्तो इस वीडियो में वीडियो पसंद आया होगा तो like, share, subscribe करना ना भूले मिलते हैं हम next वीडियो में तब तक के लिए goodbye and take care दोस्तो